नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA। दोस्तों, आपको बता दें कि जो पूर्व कमिश्नर हैं परमबीर सिंह, उनके हालात ज़्यादा ठीक लग नहीं रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि ये बेशक से चाहे कुछ भी अभी तक कहते हुए आए हों, ये कहते हुए आए हों कि सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र के जो गृह मंत्री हैं अनिल देशमुख, उन्होंने सारा अभी तक घपलाबाजी की हो, तो ऐसा पूरी तरह से गलत है। जी हाँ, आपको बता दें कि परमबीर सिंह एक बार फिर से परेशानी में पड़ते हुए नजर आए हैं। दोस्तों, आपको बता दें परमबीर सिंह वही हैं जो कि सुशांत सिंह राजपूत केस में ना जाने क्या से क्या करने को उतारू थे, लेकिन दोस्तों अब इनकी हालत खुद की खराब होती जा रही है। और आपको बता दें कि अभी तो इनके ऊपर एफआईआर भी दर्ज हुई है। जी हां, बहुत ध्यान से इस खबर को सुनिएगा। मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर परमबीर सिंह की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही हैं। बुधवार देर रात सिंह के खिलाफ मुंबई पुलिस के ही एक इंस्पेक्टर बी आर खड़के की शिकायत पर एससी एसटी एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की गई। खड़के ने हाल ही में मुख्यमंत्री और गृह मंत्री को चिट्ठी लिख करके परमबीर सिंह के भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप इनके ऊपर लगाए थे। अब इन आरोपों को लेकर परमबीर सिंह के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। परमबीर सिंह के साथ ही 32 अन्य पुलिसकर्मियों पर भी एफआईआर की गई है। परमबीर सिंह के ऊपर दोस्तों एससी एसटी के खिलाफ दर्ज किया गया है ये मामला और सिर्फ परमबीर सिंह ही इसमें नहीं फंसे हैं। आप देख रहे हैं कि 32 लोग और भी अन्य पुलिसकर्मी फंस चुके हैं। अकोला पुलिस कंट्रोल रूम में तैनात खड़के महार समुदाय से आते हैं, जो कि पिछड़ी जाति की श्रेणी में हैं। खड़के ने एफआईआर में आरोप लगाया है कि उन्होंने साल 2013 में परमबीर सिंह के कुछ अवैध आदेशों को नहीं माना था। उन्होंने कहा कि सिंह उस समय कल्याण नगर पालिका मामले में परमबीर सिंह ने उनके खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज करने के लिए दूसरों के साथ मिलकर षड्यंत्र रचा ताकि उन्हें परेशान किया जा सके। खड़के का आरोप है कि सिंह ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वह पिछड़ी जाति से ताल्लुक रखते हैं। एफआईआर में अन्य पुलिसकर्मियों का भी नाम शामिल है जो सिंह के कमिश्नर रहते हुए ठाणे पुलिस थाने में तैनात थे। मामले में 27 धाराएं लगी हैं, जिसमें एससी एसटी एक्ट की कुछ धाराएं भी शामिल हैं। बता दें कि परमबीर सिंह को बीते महीने मुंबई पुलिस कमिश्नर के पद से हटा दिया गया था। मुकेश अंबानी के घर के बाहर विस्फोटक से भरी गाड़ी मिलने और फिर पुलिस अधिकारी सचिन वाजे की गिरफ्तारी के बाद सिंह पर यह कार्रवाई की गई थी। और इसके बाद भी परमबीर सिंह के जिस तरह से एक के बाद एक पोल खुल रहे हैं, ऐसा लगता है कि परमबीर सिंह की जो मुश्किलें हैं वो कम होने वाली हैं नहीं और परमबीर सिंह आने वाले दिनों में आप सभी को जेल के पीछे भी नजर आ सकते हैं, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मामला है। और आपको बता दें कि एससी एसटी जो एक्ट है हमारे देश में वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है और अगर कोई भी व्यक्ति एससी एसटी व्यक्ति को किसी भी तरह से परेशान करता है तो उसके खिलाफ हमारे देश में सख्त से सख्त कार्रवाई होती है। तो साफ है कि परमबीर सिंह जो है वो भी अब बचने वाले हैं नहीं। अभी तो इनके ऊपर सिर्फ एफआईआर हुआ है, आगे आगे आप देखेंगे तो ना जाने इनके साथ क्या, क्योंकि हमने देखा है कि जहां अंबानी केस में ये पूरी तरह से फंसे हुए थे, अनिल देशमुख की हालत खराब हो चुकी है। अनिल देशमुख जो कि गृह मंत्री हैं उनको इस्तीफा देना पड़ा, परमबीर सिंह की जॉब चली गई, इसके साथ ही सचिन वाजे गिरफ्तार हो चुके हैं। तो साफ है कि कहीं ना कहीं अब परमबीर सिंह की परेशानी और बढ़ेगी और इनके साथ जो अगली इनके सामने परेशानी आने वाली है वो है जेल। अब इनको जेल भी जाना पड़ेगा क्योंकि एससी एसटी एक्ट अपने आप में एक काफ़ी बड़ा मामला होता है और इनकी गिरफ्तारी भी अब पूरी तरह से तय है। और इसी के साथ शायद सुशांत सिंह राजपूत केस में भी कुछ बड़ा खुलासा आप सभी को आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।